हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master. तो अभी हम बात करने वाले हैं वुमेन सुपर सीरीज़ ओडीडी में होने वाले आज के मुकाबले की। चौथा मुकाबला है ये सीरीज़ का। अभी के लिए तीन मुकाबले कंप्लीट हो चुके हैं। वहाँ पर स्कॉचर्स दो एक से अभी के लिए लीड कर रही है। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी स्कॉचर्स की। टाइफून वुमेन्स की पिछले मुकाबले में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी। पिछले साल भी ऐसा ही हुआ था, तभी इनकी चार चार पर सीरीज़ ना पिछले साल ड्रॉ हो गई थी। इस साल भी वैसा ही हुआ है। स्टार्टिंग के दो मुकाबले कौन जीत गया भैया? स्टार्टिंग के दो मुकाबले स्कॉचर जीत जीत गई। अब चांसेस हैं कि आज का मुकाबला टाइफून जीत सकती है दोबारा से। कुछ कह नहीं सकते। स्कॉचर्स अगर अपने जो बेंच पर प्लेयर्स बिठाए हैं वो वापस ले आते हैं, एक आधे चेंजेस करते हैं अपनी टीम में, तो इनकी टीम दोबारा से स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिल जाएगी और फिर हो सकता है कि स्कॉचर्स भी कम बैक कर जाए। थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की मैच रहेगा। अगर ग्रैंड लीग खेलते हो, पाँच छः टीम्स लगाते हो तो ज़्यादा सेफ रहेगा एज़ कंपेयर टू कि आप स्मॉल लीग खेलो और स्मॉल लीग में बोलोगे यार स्मॉल लीग हमारे लिए क्लीन स्वीप हो जाए, तो वो थोड़ा ज़्यादा मुश्किल रहेगा। एक टीम से तो स्मॉल लीग में भैया क्लीन स्वीप करना इस मुकाबले में ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि प्लेयर्स बहुत ज़्यादा बढ़िया बढ़िया हैं यहाँ पर। तो आप ग्रैंड लीग पर फोकस करोगे, तीन चार टीम या पांच टीम बना लो या तीन मतलब चार टीम आपके लिए इनफ हो जाएंगी। चार टीम में ना आप ज़्यादातर चीज़ें कवर कर जाओगे, तो चार टीमें बना लो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बट आपके ऊपर है, मैं आपको स्मॉल लीग की टीम भी प्रोवाइड करवाऊंगा, मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम भी प्रोवाइड करवाऊंगा। आप जिस टीम के साथ जाना चाहते हो आप उस टीम के साथ जा सकते हो। चौथा मुकाबला है टूर्नामेंट का, खेला जाएगा स्कॉचर और टाइफन्स के बीच में। नॉर्थ किलार्ड क्रिकेट क्लब आयरलैंड में मुकाबला होगा। तीन पंद्रह पर आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। प्रीव्यू की अगर हम बात करें, स्कॉचर्स अभी अगर आप देखो तो पिछला मुकाबला स्टार्टिंग के दो मुकाबले जीत कर आए, एक मुकाबला अपना हार कर आए, पिछला मुकाबला तैंतीस रन से हार कर आए हैं। और अगर आप देखोगे टाइफून वुमेन तो पिछला मुकाबला इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही है। कॉन्फिडेंस भी बड़ा होगा कि भैया टूर्नामेंट में चलो कुछ तो लेकर आए, एक पॉइंट तो आया इनके पास। अब अगर हम बात करें pitch report की, तो यहाँ पर ये प्योर पूरी की पूरी बैटिंग फेवरेबल पिच है। आपको बैट्समैन बढ़िया करते हुए दिख जाएंगे और आपको बैट्समैन के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। पिछले मुकाबले में भी अगर आप देखो तो एक पहली बात तो ये है कि भैया वुमेंस क्रिकेट में ना बाउंड्रीज छोटी होती हैं, बहुत ज़्यादा छोटी होती है। इनका थर्टी यार्ड सर्कल बहुत ज़्यादा छोटा होता है, तो वो चीज़ आपको देखकर चल, मतलब थर्टी यार्ड तो थर्टी के अंदर ही होगा, बट जो इनका जैसे जो बाउंड्रीज होती है ना वो साठ साठ, sixty four, sixty five, seventy, seventy five तो मैक्सिमम होती हैं। कहीं पर आपने देखी हो बहुत ज़्यादा होती हैं वो अस्सी नब्बे के करीब होती हैं। इस साल तो मैंने कहीं पर भी नहीं देखा कि इनकी बाउंड्री बहुत ज़्यादा बड़ी हो। इनके लिए बाउंड्री छोटी ही करी जाती हैं, तो चौके छक्के ज़्यादा लग जाते हैं। स्कॉचर्स की अगर आप बात करो, एल पॉल आपके पास है, उसके बाद गैबी लुइस आपके पास है जो कैप्टनसी कर रही है, सी मैकमैन, देखो पिछले मुकाबले में मैकमैन को खिलाया गया। आप मैकमैन को अपनी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, अभी के लिए प्लेयर्स कोई भी नहीं ट्राई कर रहा है इसे। एस केविन का आपके पास है, कैरा म्यूरी आपके पास है, एस मैकमैन, लारा मार्टिस, उसके बाद अगर आप देखोगे J Sparrow, Anna Kearson, Ashley King, Kate McCovey आपके पास है। अब अगर आप देखोगे तीन में से दो मुकाबले जीत कर आए हैं। पॉल की परफॉर्मेंस दोनों मुकाबलों में ठीक ठाक रही थी। पहले मुकाबले में तीन विकेट, दूसरे मुकाबले में एक विकेट, तीसरे मुकाबले में विकेट नहीं चटकाई, दस ओवर्स करवाए हैं, ग्यारह रन की पारी खेली पिछले मुकाबले में, सात रन गैबी। तो इनके ओपनर्स पिछले मुकाबले में चले ही नहीं, जिनकी वजह से अभी तक मुकाबला जीत रहे थे। बट पिछले मुकाबले में सामने वाली टीम ने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर दिया टाइफून ने। मैकमैन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सत्रह रन की पारी, उसके दस केवन का तीन रन की पारी इसने खेली। केवन का को रखना नहीं रखना आपके ऊपर है, क्योंकि ए हंटर इतना बढ़िया नहीं कर रही हैं। आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हो ए हंटर को, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो अगर आपको वहाँ पर बढ़िया लगती है कि हाँ चलो ग्रैंड लीग में हम ए हंटर को ट्राई कर लेते हैं एस केवन को ड्रॉप कर कर, तो वो चीज़ कर सकते हो। हो सकता है कि भैया ये दोबारा से एस केवन का सोलह रन पर आउट हो जाए, ए हंटर आपको सत्रह रन करके दे जाए, अठारह रन करके दे जाए, तो आपको वहाँ पर तो पॉइंट एक्स्ट्रा देकर ही जाएंगी। कैरा म्यूरी की अगर हम बात करें, दो विकेट इसने झटकाई पिछले मुकाबले में, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। उसके बाद अगर आप देखो यहाँ पर सोफी मैकमैन पंद्रह रन के साथ एक विकेट, चवालीस रन के साथ एक विकेट, बैक टू बैक आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर गई हैं और आप आराम से इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो, हो सकता है बैटिंग में बहुत ज़्यादा बढ़िया कर जाएँ। अब लारा मार्टिस की अगर हम बात करें, 78 रन के साथ एक विकेट, बैक टू बैक आपको परफॉर्म कर कर देकर गई हैं और इस प्लेयर को आप ग्रैंड लीग में कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, वो आपके ऊपर है। जे स्पैरो चालीस रन की पारी और एशले किंग की अगर आप बात करो तो भैया एक विकेट इसने चटकाई थी पहले मुकाबले में और तीसरे मुकाबले में 16 रन की पारी। तो अब एक चीज़ है यहाँ पर अगर आप देखो ना तो छः प्लेयर्स आपको मिल रहे हैं, सात भी मिल सकते हैं क्योंकि मुझे सात मिले हैं एक टीम में। एल पॉल, गैबी, उसके बाद अगर आप देखो केविन का एक कॉमन पिक है, तीसरी ये हो गई, चौथी कैरा म्यूरी, पांचवा यहाँ पर मैकमैन, छठा यहाँ पर लैरा मार्टिस, ठीक है। अब सातवां पिक आपके लिए हो जाएगा जे स्पैरो का, क्योंकि आपके पास इनके बॉलर ही नहीं बचेंगे ना। फिर आप यहाँ पर पॉल रख रहे हो इसका, फिर उसके बाद मैरी रख रहे हो, मैकॉन रख रहे हो, एल मार्टिस रख रहे हो, जे स्पैरो आपके पास ऑप्शन रहेगा अगर आपको रखना है या नहीं रखना है। आप ड्रॉप किस किस को कर सकते हो उसकी अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर केविन को ड्रॉप कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो, जी लुइस को ड्रॉप कर सकते हो, एल पॉल को, वो आगे भी मैं डिस्कस कर लूँगा। अब अगर हम बात करें एस मैकमैन आपके पास है दस ओवर में नौ दो मेडन के साथ एक विकेट, एकमात्र ऐसी प्लेयर जिसने मेडन करवाए पिछले मुकाबले में और किसी ने भी नहीं करवाए हैं। के मैकॉवी की अगर आप बात करो, एक विकेट इसने झटकाई, लहरा मार्टिस ने एक विकेट चटकाई, उसके बाद यहाँ पर म्यूरी ने दो विकेट चटकाई और पॉल ने एक भी नहीं चटकाई है। यहाँ पर एशले किंग ने छः ओवर करवाए, विकेट इसने भी नहीं चटकाई है। नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएंगे, कोई भी नया प्लेयर आता है आप यहाँ पर आकर stats देख सकते हो। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। टाइफून वुमेन की अगर हम बात करें डेनली आपके पास है, लिटिल, फिर उसके बाद फोर्ब्स, प्रिटी गेस्ट आपके पास है, हंटर आपके पास है, डिम्से आपके पास है, उसके बाद यहाँ पर केयरसन आपके पास है, रेबेका आपके पास है, जेन, ज़ारा और उसके बाद एवा कैनिंग आपके पास है। कैनिंग को खिलाया गया पिछले मुकाबले में, ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस रही इसकी, कुछ ऐसी मतलब बहुत ज़्यादा बढ़िया या बहुत ज़्यादा बेकार तो नहीं रही है। अब अगर हम बात करें पिछले मुकाबले में ना, इन्होंने अपनी ओपनिंग जोड़ी चेंज करी, ये ओपन किससे करवाया गया, ओपन करवाया गया एल लिटल से। अभी तक कौन कर रहा था ओपन, अभी तक स्टॉकेल कर रही थी ओपन। अगर स्टॉकेल वापस आ जाती हैं, सी रैक वापस आ जाती हैं, लॉरा डेनली वापस आ जाती हैं, ये तीन प्लेयर ऐसी हैं अगर ये बेंच से उठकर टीम में वापस आ जाती हैं, आप सीधा सीधा इन्हें रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद अगर हम बात करें आर डेनली इक्कीस, सेवेंटी थ्री रन के साथ दो विकेट, छः रन के साथ तीन विकेट, बढ़िया परफॉर्मेंस। एल लिटिल की अगर आप बात करो, इसने पिछले मुकाबले में ओपन करा, परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया रही नहीं। फोर्ब्स की परफॉर्मेंस पिछले मुकाबले में बहुत ज़्यादा बढ़िया रही है, जिस वजह से इस प्लेयर की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो आपको रखना है या नहीं रखना है, आप ग्रैंड लीग में पक्का ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में थोड़ी सी ज़्यादा रिस्की हो सकती है आपके लिए। तो अभी के लिए अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो और सेफ टीम के साथ, सेफ पिक्स के साथ जाओगे तो ज़्यादा सेफ रहोगे। ओ प्रिटी गेस्ट आपके पास है चार ओवर में एक विकेट, दो रन के साथ दो विकेट, एक सौ सोलह रन के साथ दो विकेट। उसके बाद अगर आप देखो एमी हंटर आपके पास है, दस रन इसने करे हैं। जी डेम्सी की अगर आप बात करोगे, चार रन की पारी इसने खेली है और उसके बाद यहाँ पर कियरसन ने आठ रन की पारी खेली पिछले मुकाबले में, परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया रही नहीं है। गॉच की अगर आप बात करो सात रन और उसके बाद यहाँ पर जेन आपके पास है, बैक टू बैक तीनों मुकाबलों में आपको विकेट लाकर देकर गई हैं। उसके बाद एक विकेट चटकाई है क्रियाग ने और एक विकेट चटकाई है यहाँ पर पिछले मुकाबले में एवा कैनिंग ने। अब अगर आप नीचे आओगे, नीचे आपको बॉलिंग डिपार्टमेंट देखने को मिलेगा। ओ प्रिटी गैस ने पाँच ओवर में करीब करीब दो विकेट चटकाई, आठ ओवर में अगर आप देखो एक विकेट चटकाई है यहाँ पर जेन ने दो मेडिन के साथ, फिर उसके बाद एवा कैनिंग ने एक एक विकेट चटकाई है। उसके बाद जहरा क्रियाग ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई, तीन विकेट डेनली ने चटकाई, डेनली ने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा है। नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएगा, कोई भी नया प्लेयर आता है आप यहाँ पर आकर स्टैट देख सकते हो। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अब यहाँ पर अगर आप देखो आपके पास प्लेयर्स कौन-कौन से हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहने वाले हैं, जिनके ऊपर आपका फोकस हो सकता है। जैसे मैंने आपको बताया तीन चार टीम बनाकर रखना, एक टीम से आप यहाँ पर मतलब ना ही स्मॉल लीग ज्वाइन कर सकते हो एक टीम से, मैं सही बताऊँ, क्योंकि कोई ऐसी सेफ टीम नहीं है कि चलो हम यहाँ पर ये एक और दो चेंजेस और ये चेंजेस बहुत बढ़िया हो जाएंगे, तो वैसे कुछ चेंजेस नहीं है, तो वो चीज़ आपको देखकर चलनी है। कोई भी प्लेयर यहाँ पर चल सकता है। अभी के लिए टूर्नामेंट बहुत आगे तक पहुँच गया, मतलब तीन मुकाबले हो गए हैं, सारे प्लेयर्स को पता है सामने वाली टीम क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है।
विकेट कीपिंग सेक्शन में एस केवन का ए हंटर रखना है तो आप ग्रैंड लीग में रखना, स्मॉल लीग में नहीं, क्योंकि एस केवन का और ए हंटर ना देखो, एस केवन का ना पहले मुकाबले में बहुत बढ़िया परफॉर्म कर दिया था, 48 रन की पारी खेल दी थी और वहाँ पर इसके मैक्सिमम पॉइंट्स आए हैं। एक बार आप देखोगे ना तो पिछले मुकाबले में 53, ये जो कैचिंग वैचिंग के पॉइंट्स है वो अलग पॉइंट्स हैं। अगर आप देखोगे दो कैच तीन स्टम्प्स, तो उस हिसाब से बहुत ज़्यादा बढ़िया है। ए हंटर की अगर आप बात करोगे 26 पॉइंट्स इसने लिए थे, कैचिंग वैचिंग कम ही करी थी, स्टम्प्स इसने ज़्यादा करे थे पिछले मुकाबले में। तो एज अ विकेट कीपर भी ये बढ़िया है, एज अ रन गेटर आपको बढ़िया परफॉर्म कर कर दे सकती है, बट ए हंटर आप अपनी ग्रैंड लीग में रख सकते हो। बैटिंग सेक्शन की अगर हम बात करें, एल मार्टिस, जी लुइस और उसके बाद आर डेनली। अब जो चौथा प्लेयर है ना वो एस फोर्ब्स, अगर आप देखो तो कितनी ज़्यादा सिलेक्शन है। और 95 पॉइंट्स इसने पिछले मुकाबले में दिए, ज़्यादातर पॉइंट्स इसने पिछले मुकाबले में दिए, जो इसने 73 रन की पारी खेली ना, ज़्यादातर पॉइंट्स वहीं के थे। अगर आप देखोगे भी तो 90 पॉइंट्स हो गए थे उस, उस पारी में इसके। तो अगर आप रखना चाहते हो आप अपनी ग्रैंड लीग में रख सकते हो। जो सबसे बढ़िया ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल पिक है ना भैया वो सी मैकैन है। मैकैन की सिलेक्शन देख लो तीन परसेंट है, तीसरे नंबर पर आ रही है ये प्लेयर। तीसरे नंबर पर आकर पिछले मुकाबले में इसने ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं करा, सत्रह रन की पारी खेली, बट आपके लिए बहुत बढ़िया कर कर दे सकती है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है भैया इस, इस प्लेयर के अंदर। उसके बाद अगर आप देखोगे वो प्रिटी गेस्ट एक मैकमैन, फिर उसके बाद यहाँ पर एल पॉल और सी म्यूरी। एड एनली अगर खेलती है तो आप सीधा सीधा पिक कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अभी के लिए पक्का नहीं है कि ये खेलेंगी या नहीं खेलेंगी। उसके बाद जे मैग्योर आपके पास है, जे स्पैरो और जेड क्रियाक। अब एक चीज़ कर सकते हो, जे स्पैरो मैंने इसीलिए ली थी क्योंकि पिछले मुकाबले में इसने चालीस रन की पारी भी खेली है, विकेट मतलब बॉलिंग भी आपको करवा कर दे रही है, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों आ जाती है इस, इस प्लेयर के साथ। बट अगर आप चेंज करना चाहते हो के मैकॉवी को रख सकते हो, के मैकॉवी को नहीं रखना चाहते हो, छः पाँच का अगर आप रेशो बनाना चाह रहे हो तो मैं उस चीज़ का बता रहा हूँ। एशले किंग आप रख सकते हो, Ashley King can be a good pick. G डेमेंसली अगर खेलती है तो आप इस प्लेयर के ऊपर भी एक बार को ट्राई कर सकते हो, तो बट वो आपके ऊपर है, आप किस प्लेयर के साथ जाना चाहते हो किस प्लेयर के साथ नहीं। डिफरेंशियल पिक्स मैं आपको बता चुका हूँ। सबसे पहली टीम की अगर हम बात करें, कैप्टेंसी जो दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर जी लुइस को, वाइस कैप्टेंसी दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर आर डनली को। उसके बाद एस केवनगा, एल मार्टिस, उसके बाद एस फोर्ब्स आपके पास है, एस मैकमैन, एल पॉल, उसके बाद दो प्रिटी गेस्ट, उसके बाद अगर आप देखोगे जी डेमेंसले, फिर उसके बाद जे स्पैरो, जे मैकग्योर। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team में। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर हम बात करें, कैप्टेंसी जो दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर वो प्रिटी गेस्ट, वाइस कैप्टेंसी यहाँ पर L Martis, R Dunley, C McMahon, A Hunter, G Lewis, उसके बाद एस मैकमैन, उसके बाद एल पॉल, के मैक ओवी आपके पास है, ए कनिंग आपके पास और जेड क्रियाक। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। तीसरी और आखिरी टीम की अगर हम बात करें, डिफरेंशियल पिक्स वाली टीम है, चेंज कर सकते हो इस टीम को अगर आप करना चाहते हो। एस केविनगा आपके पास है, फिर उसके बाद जी लुइस, एल मार्टिस, कैप्टनसी यहाँ पर अगर आप देखो तो आर डनली को दे रखी है, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर S McMahon, L Paul, C Murray, उसके बाद ओ प्रिटी गैस, उसके बाद जे स्पैरो, जे मैकग्योर और यहाँ पर जेड करियाक। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल ग्रैंड लीग और ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।